स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सभी ठीक ठाक होंगे। तो आइए हम लोग पढ़ रहे थे क्या, ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ में, तो इम्यूनिटी तक हम लोगों ने पूरा कवर कर लिया। अब इम्यूनिटी की बात नहीं होगी, उस टॉपिक की पर्टिकुलर बात नहीं होगी, बाकी चैप्टर में तो इम्यूनिटी का जिक्र होगा ही कहीं ना कहीं, ठीक है। लेकिन सभी लोग अब समझ गए होंगे टी लिम्फोसाइट सेल्स क्या हैं, लिम्फॉइड आर्गन्स क्या हैं, उसके बाद स्प्लीन क्या होती है, ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी मैंने आपको बताया था स्प्लीन होती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस हो चुकी हैं। तो अब हम लोग आ रहे हैं अपने अगले टॉपिक पर, एड्स पर। एड्स मैंने आपको बताया था कि मैं आपको अब की बार एड्स पर पढ़ाने वाला हूँ। तो एड्स के बारे में आप लोग जो भी जानते होंगे, थोड़ा बहुत जानते भी होंगे, थोड़े थोड़े बहुत भ्रम भी होंगे आप लोगों को, जो कि आप शायद गलत जानते हों या किसी के बात से हो सकता है सही भी जानते हो, ऐसा नहीं है। तो अब हम लोग जानेंगे एड्स के बारे में। एड्स क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। एड्स का फुल फॉर्म क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। ये पहली चीज़ तो यही जानना होगा कि आपको कि ये कोई डिजीज़ नहीं है, मतलब डिजीज़ और सिंड्रोम में जो होता है वो डिफरेंस होता है। डिफरेंस क्या होता है हम आपको बता दें कि जो डिजीज़ होती है उसका एक डिफाइन सिम्टम्स होते हैं, डिफाइनिंग सिम्टम्स होते हैं, और उसका एक इलाज होता है, एक पर्टिकुलर दवा होती है कि हाँ ये रोग है, इसकी ये दवा है या ये बीमारी है तो इसके यही सिम्टम्स होंगे, ठीक है। लेकिन जो सिंड्रोम होगा वो ग्रुप ऑफ सिम्टम्स होंगे, ठीक है, कई उसके बहुत सारे सिम्टम्स होंगे, मतलब आप उसको समझ नहीं पाते हैं कभी-कभी कि ये किस बीमारी का है, ठीक है। तो इसलिए उसको हम डिजीज़ ना कहकर उसे सिंड्रोम कहते हैं, जहाँ ग्रुप ऑफ सिम्टम्स हैं। तो जो ये एड्स है आपका, ये सिंड्रोम है ना कि डिजीज़ है, ठीक है। तो आइए हम लोग अब आते हैं अपने इस लेक्चर पर, एड्स वाले लेक्चर पर आते हैं, और इसको जानना बेहद ज़रूरी भी है, सोशल awareness के लिए आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए कुछ चीज़ें हैं जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं और ये सब चीज़ें जानना आपको बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो एड्स के मैंने आपको डिफिनीशन बताई, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। इसमें क्या होता है कि इम्यूनिटी जो होती है वो बिल्कुल बेकार हो जाती है, ठीक है। और बाकी मैंने पीछे लिखा भी है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। उसके बाद आती है बात किसकी, डिजीज या सिंड्रोम में डिफरेंस क्या होता है, क्योंकि ये क्या है, एड्स क्या है, सिंड्रोम है। तो सिंड्रोम क्या होता है, defining cause, distinguishing symptoms and treatments, मतलब एक डिफाइनिंग काज होता है, डिस्टिंग्विशिंग सिम्टम मतलब इसके सिम्टम्स को आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, ठीक है, एंड ट्रीटमेंट, और इसका ट्रीटमेंट होता है। लेकिन जो सिंड्रोम होता है वो ग्रुप ऑफ सिम्टम्स होते हैं, that might not always है डेफिनेट हाँ ठीक है, तो ये इसका क्या, दैट, दैट कहाँ लिखा है, that might not always have a definite cause, तो इसका कोई डेफिनेट, कोई निश्चित कारण इसका पता नहीं चल पाता है। ठीक है, तो ये डिजीज और सिम्टम्स के बारे में हो गया। उसके बाद आती है बात किसकी, फर्स्ट दिसंबर एड्स डे। ठीक है, तो एड्स डे जो है वो फर्स्ट दिसंबर को मनाया जाता है। फर्स्ट दिसंबर को क्या होता है, एड्स डे होता है। मतलब उस दिन डब्ल्यू एच ओ और भी नाको, अभी मैं आपको बताऊंगा, एन जी ओज होती हैं जो सोशल awareness के लिए वर्क करती हैं, तो इसलिए बनाया गया है कि जिससे लोगों के अंदर जागरूकता फैलाई जा सके इस सिंड्रोम को लेकर। ठीक है, तो इसीलिए फर्स्ट दिसंबर को एड्स डे मनाया जाता है। ओके, और उसके बाद उन्नीस सौ इक्यासी लिखा गया, मैंने आपको लिखा है nineteen eighty one, nineteen eighty one, nineteen eighty one में क्या हुआ था, नाइनटीन एट्टी वन में सबसे पहले जो है एड्स को रिपोर्ट किए गए थे, मतलब एड्स को जो है पता लगाया गया था कि एड्स हो रहा है। ठीक है, एड्स क्या है उसके बारे में किसी व्यक्ति के अंदर ऐसे पता लगाया गया। और आपको जानकर हैरानी होगी कि पिछले पाँच सालों में, पाँच दस साल, पाँच दस सालों में नहीं आप कह सकते हैं, यहाँ इसमें कितने, कितने से ये लिखा गया, हाँ ट्वेंटी फाइव ईयर्स में, पिछले पच्चीस सालों में लगभग पच्चीस मिलियन जो है लोग इससे मर चुके हैं। ठीक है, इस सिंड्रोम की वजह से। तो हम लोग अब जानते हैं कि पहली बार कहाँ रि-, कब रिपोर्ट किया गया था, उन्नीस सौ इक्यासी में, नाइनटीन एट्टी वन। मैं आप दोनों चीज़ें बता रहा हूँ, हो सकता है कुछ लोग ना समझ पा रहे हों। उसके बाद देखिए एड्स के बारे में जो कुछ गलत चीज़ें हैं ये बता दें, एक रेट्रोवायरस है। ये आप क्यों इसको रेट्रोवायरस कहा गया, क्योंकि इसमें एक एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। ठीक है, अभी मैं आपको ऊपर ऊपर चीज़ें बता रहा हूँ, बाकी अभी जो फिगर दिया गया है एन सी ई आर टी में पेज नंबर वन फिफ्टी फाइव पर, उसके बारे में पूरा आपको बताऊंगा। तो एक एंजाइम इसमें पाया जाता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, रेट्रोवायरस कहते हैं। इसे रेट्रोवायरस के अंतर्गत रखा गया, किसको, एच आई वी को। देखिए एड्स क्या है, एड्स जो है ये सिंड्रोम का नाम है, लेकिन ये हो किससे रहा है, ये होता है भैया एच आई वी से। एच आई वी एक वायरस है। कभी कभी कुछ लोग आपको कंफ्यूज करें, कहेंगे एच आई वी क्या है, एड्स क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि इसी एच आई वी की वजह से एड्स होता है। मतलब एक ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस की वजह से एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम होता है। एच आई वी का फुल फॉर्म क्या है, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। तो ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस की वजह से एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम होता है, मतलब कि एच आई वी की वजह से एड्स होता है, ऐसा आप कह सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, एक वायरस है, ये आपने जान लिया, इसके नाम के पीछे वायरस लगा हुआ है। ठीक है, उसके बाद इसमें बहुत सारे चीज़ें क्या होती हैं ना कि ये किस चीज़ से फैलता किससे है, ये आपको जानना ज़रूरी होगा। ये सेक्सुअल कांटेक्ट से फैलता है, ठीक है, जैसे कि सेक्सुअल कांटेक्ट से फैलेगा, ठीक। उसके बाद किस चीज़ से और फैल सकता है, ये नीडल्स से फैल सकता है। इंट्रावेनसली जो ड्रग्स लेते हैं लोग, जैसे अभी देखिए जो ड्रग्स ले लोग होते हैं, ड्रग्स लेने वाले, जैसे मान लीजिए एक ग्रुप है ड्रग्स लेने वाला, दस, दस लोग मान लीजिए ड्रग्स ले रहे हैं, तो वो सिरिंज को चेंज तो नहीं करते हैं, वो उसी में ड्रग्स भरे, उसी में वो भी लगाए, उसी में वो भी लगाए, उसी में वो भी लगाए, मतलब एक ही सिरिंज से कई लोग ड्रग्स ले रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं मतलब। तो इस तरीके से इसलिए आपको जागरूक होने की आवश्यकता है। किसी भी हॉस्पिटल में आप जाएँ तो आप उस सिरिंज को या जो भी आप ले रहे हैं उसको चेंज ज़रूर करवाएं, ठीक है। सिरिंज को आप ज़रूर चेंज करवाएं, आप ध्यान दें इन चीज़ों को लेकर। और जैसे आप नाई की दुकान पर जाते हैं ना, जब आप बाल वगैरह बनवाते हैं तो आप ब्लेड भी चेंज करवाएं, हो सकता है उसमें ब्लड लगा। देखिए जो एड्स है वो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि वो बॉडी फ्लूइड के थ्रू फैलता है, वो कांटेक्ट के थ्रू फैलता ही नहीं है। मतलब आप किसी को एड्स है, आप उसको छू लिए तो ये नहीं कि एड्स हो जाएगा। कोई व्यक्ति है जो किसी टॉयलेट को इस्तेमाल करता है, आप उसी टॉयलेट को इस्तेमाल कर रहे हैं जिसको एड्स है, तो ये नहीं है कि उसको आपको एड्स हो जाएगा, बिल्कुल नहीं होगा भाई। ये सिर्फ बॉडी फ्लूइड यानी कि ब्लड के थ्रू ज़्यादातर होता है, ठीक। तो ये ब्लड के थ्रू होता है, बॉडी फ्लूइड्स के थ्रू होता है। तो मैंने आपको बताया सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के थ्रू फैल सकता है। उसके बाद मैंने आपको बताया कि ये जो है इंट्रावेनसली ड्रग्स जो लोग लेते हैं उसकी वजह से फैल सकता है, सिरिंज से फैल सकता है, ठीक है। उसके बाद ये कंटामिनेटेड ब्लड के थ्रू फैल सकता है। मान लीजिए आप ब्लड ले रहे हैं, जैसे आपको ब्लड की आवश्यकता है, किसी व्यक्ति को जो है एच आई वी है, hiv virus उसके पास है, मतलब कि एड्स है, तो उसको है, तो आप जो ड्रग्स ले रहे हैं, मतलब जो ब्लड ले रहे हैं आई I mean mean, तो जब ब्लड आप उससे डोनेट करवाएंगे, जो ब्लड देगा यदि वह एड्स से पीड़ित है तो आपको भी एड्स हो जाएगा, क्योंकि आपको मैंने बताया ब्लड के थ्रू फैल रहा है, ठीक है। कांटेक्ट, फिजिकल कांटेक्ट का कोई रोल नहीं है। लोग कहते हैं, जैसे कि अभी आपको सुना भी होगा आपने कि किस लेने से फैलता है, किस करने से बिल्कुल एड्स नहीं फैलता, किस करने से एड्स फैलता नहीं है, किस करने से एड्स फैलता नहीं है। आप बिल्कुल ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि ये बिल्कुल सरासर झूठ है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया ब्लड को, ब्लड के थ्रू फैलता है, ठीक, जहाँ पर ब्लड सेल्स हैं, ठीक, तो उनके थ्रू फैलता है। सेक्सुअल कांटेक्ट आपको मैंने बताया, और किसके थ्रू फैलता है ये ये फैलता है इंट्रावेनसली ड्रग के थ्रू फैलता है, और उसके बाद कंटामिनेटेड ब्लड के थ्रू फैलता है। उसके बाद ये फीटस में भी आ सकता है, जैसे मदर को अगर है तो प्लेसेंटा के थ्रू फीटस को हो सकता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप जब ये जान रहे हों या जो हमारा समाज जान रहा हो कि एड्स है, तो आप बिल्कुल भी ऐसा ना करें कि आप किसी बच्चे को जन्म ना दें, ऐसा मदर को चाहिए, ठीक है। तो ये एक ज़बरदस्ती की बात है, ऐसा करना बिल्कुल नहीं चाहिए, क्योंकि ये हाई रिस्क है, तो बिल्कुल ऐसा ना करें, ठीक है।
उसके बाद जो चीज़ें और भी क्या चीज़ें हैं, मैंने आपको फैलने का कारण बता दिया। और हाँ, किस करने से नहीं फैलता, हक करने से नहीं फैलता, उसके बाद उसके साथ खाना खाने से भी नहीं फैलता है, ठीक है। क्योंकि हमारे सोसाइटी में क्या होता है, लोग उसको बिल्कुल सोसाइटी से बाहर फेंक देते हैं, मतलब जिसको ये बीमारी है उसको बिल्कुल सोसाइटी के बाहर फेंक देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये बिल्कुल सरासर गलत चीज़ें हैं, ठीक है। तो और इसमें यार देखो, जिसको ये चीज़ें हो भी रही हैं तो उसके लिए उसको बहुत सपोर्ट की ज़रूरत है, क्योंकि देखिए आपको जानना होगा कि एड्स जो सिंड्रोम है ये खुद कोई बीमारी नहीं काज कर, इससे कोई नहीं मरता है, ठीक है, इससे नहीं मरता, लेकिन ये इम्यूनिटी को बिल्कुल ख़त्म कर देता है। आपने माइक्रोफेजेस सेल का नाम सुना होगा, टी टी फोर लिम्फोसाइट का नाम सुना होगा। ये पहले माइक्रोफेजेस पे अटैक करता है और साइमल्टेस साइमल्टेनियसली ये क्या करता है, लिम्फोसाइट पर भी अटैक करता है और उनको ख़त्म करता है। एक सी डी फोर रिसेप्टर होते हैं, मैं आपको बता दूं, सी डी फोर रिसेप्टर, जैसे देखिए माइक्रोफेजेस, मान लीजिए कि माइक्रोफेजेस सेल है, ठीक है, ये माइक्रोफेजेस सेल है, ठीक, यहाँ पर सी डी फोर रिसेप्टर पाए जाते हैं। सी डी लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, समझ लीजिए बस, एन सी आर टी में नहीं दिए गए, ठीक, समझ लीजिए आप, बाकी ये एन सी आर टी में नहीं। सी डी फोर रिसेप्टर जो होता है, जानते हैं आप क्या करता है, माइक्रोफेजेस के अंदर इस वायरस को घुसने में मदद करता है। जैसे कि लंका में विभीषण ने राम को मदद की, देखिए मैं ये नहीं कहता हूँ, सब भगवान की बातें हैं तो, लेकिन लंका को नष्ट किसने किया, विभीषण ने किया, ठीक है, लेकिन उसके पीछे कारण विभीषण ही था। तो इसलिए सी डी रिसेप्टर वही विभीषण वाली बात है कि ये जो है वायरस को रास्ता दिखाता है, वायरस की मदद करता है। जैसे क्या होता है, कहीं आप जा रहे हो, वहाँ का रास्ता बहुत कठिन हो, तो कोई एक ऐसा व्यक्ति हो जिसके पास ऐसा वाहन हो जो आपको वहाँ तक पहुँचा सके, ठीक है। जैसे आप बर्फ पहाड़ियों पर गए, बर्फीली पहाड़ियों पर, तो वहाँ बर्फीली बर्फीले वाहन कुछ अलग तरीके के होते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ें जो प्रदान जो आ रहा है वो बर्फीली वाहन, उसी की तरह सी डी रिसेप्टर होता है जो आपको, जो वायरस को यहाँ से पकड़ के अंदर घुसेड़ देगा। अगर ये ना हो ना तो एच I we हो ही ना, ठीक है। तो ये किस में होगा, माइक्रोफेजेज और टी फोर लिम्फोसाइट, इन्हीं में होता है दोनों, बस तभी ये दोनों खत्म हो जाती हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद मैंने आपको बताया कि ये फिजिकल कांटेक्ट से नहीं फैलता। और भी और यार देखो इसके लक्षण जो है ना तुरंत नहीं अपीयर होते हैं, कई महीनों से कई साल लग जाते हैं, यूजुअली फाइव टू टेन ईयर लग जाते हैं। सिक्स मंथ में ही अपना लक्षण हल्का फुल्का दिखाना चालू करता है, लेकिन पाँच से दस साल लग ही जाते हैं इसको पूरी तरीके से अपीयर होने में, ठीक है। उसके बाद क्या चीज़ें हैं, उसके बाद जो चीज़ें हैं मैं आपको बता दूं कि इसमें मैंने आपको बताया कि इसको रेट्रोवायरस क्यों कहते हैं, कि क्योंकि इसमें एक एंजाइम होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। आपको एक चीज़ जो आप जानते होंगे, आपने जेनेटिक्स में हो सकता है पढ़ा हो, ना पढ़ा हो तो मैं अभी पढ़ाऊँगा, अभी आपने नहीं पढ़ा होगा तो मैं पढ़ाऊँगा ज़रूर भाई, ठीक है। तो आपको मैं बता दूँ कि यहाँ पर क्या होता है, डीएनए से डीएनए से जब आरएनए बनता है, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। क्या कहते हैं? ट्रांसक्रिप्शन। एंजाइम क्या होता है? ट्रांसक्रिप्टेज। ट्रांसक्रिप्टेज, ठीक है। इसमें एक एंजाइम होता है क्या? ट्रांसक्रिप्टेज होता है। और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? डीएनए से आरएनए बनने को ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। लेकिन इस केस में क्या होता है, क्योंकि आप जानते हो कि वायरस का जो जीनोम होता है वो क्या होता है? वायरस होता है, मतलब आरएनए होता है, आरएनए से बनकर बना होता है, मिलकर बना होता है। कुछ हैं जो डीएनए से बने होते हैं, लेकिन ये जो एचआईवी है, एक दो हैं उसमें जो बने हुए हैं, जिनका जो है डीएनए होता है जेनेटिक मटेरियल, लेकिन इसका आरएनए है जो है इसका आपका एचआईवी का, तो ये क्या करता है? आरएनए से डीएनए बनाता है, तभी तो हमारे बॉडी सेल में आएगा। तो इसमें एंजाइम जो होगा रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज होगा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, ठीक है। इसमें डीएनए से आरएनए बनने में ट्रांसक्रिप्टेज, आरएनए से डीएनए बनने में रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, तो इसमें रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज पाया जाता है, ठीक है। तो यही वर्क करता है। देखिए वायरस क्या है ना, वायरस एक ऐसा प्राणी है, आप कह सकते हैं एक तो ये लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में कड़ी है, तो हम इसको प्राणी नहीं बोलेंगे। देखिए वायरस वो है जो जिस पत्तल में खाता है उसी में छेद करता है, ठीक है। आपके यहाँ मिलकर मारेगा, मतलब आपके ग्रुप में शामिल होगा, आप ही को नुकसान पहुंचाएगा। आप क्योंकि देखिए वायरस का खुद का कुछ नहीं होता है ना, इसके पास खुद की कोई डिफाइनिंग सेल्स हैं ना, इसके पास कुछ है, बस एक प्रोटीनेशियस कोटिंग पाई जाती है, उसके अंदर इनका जेनेटिक मटेरियल आरएनए होता है। और जो प्रोटीन, आप जानते होंगे जो कोटिंग मटेरियल होता है वो ऊपर ही छूट जाता है, जो प्रोटीनेशियस कैप्सिड होता है वो ऊपर छूट जाता है। जैसे देखिए ये मैक्रोफेजेस सेल है ना, मैक्रोफेजेस सेल में, मैक्रोफेजेस सेल में ना बता दूं मैं आपको, देखिए ये मैक्रोफेजेस सेल है, मैक्रोफेजेस सेल है ना, तो मैक्रोफेजेस सेल में ये जो है, जैसे मान लीजिए ये वायरस है, ये वायरस है, ठीक है, ये वायरस है, इसमें इसका जेनेटिक मटेरियल होगा ब्लू वाला, ठीक है। तो ब्लू वाला क्या होगा, इसका जेनेटिक मटेरियल होगा, इसका जेनेटिक मटेरियल होगा ब्लू वाला, ठीक है। और जो रेड वाला आप बाहर देख रहे हैं ना, जो रेड वाला आप बाहर देख रहे हैं, ये है इसका प्रोटीनीशियस कोटिंग जो है, प्रोटीनीशियस कोटिंग है, प्रोटीनीशियस कोटिंग पीसी लिख दे रहा हूँ मैं, प्रोटीनीशियस कोटिंग है। तो जो प्रोटीनीशियस कोटिंग है ना, ये यहीं बाहर छूट जाएगी, यही जो ब्लू वाला जेनेटिक मटेरियल आरएनए है यही अंदर जाएगा, वो भी किसके थ्रू जाएगा, ये मैंने आपको बताया सीडी रिसेप्टर इसको अंदर लेके जाएगा, ठीक है।
तो ये खुद जाएगा उसमें, तो ये हमारे डीएनए से जब जुड़ेगा तो पहले इसको डीएनए में कन्वर्ट होना पड़ेगा ना, उसमें कौन एंजाइम इसका हेल्प कर रहा है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इसका हेल्प कर रहा है, ठीक है। तो आपने इसको जान लिया। उसके बाद अब हम लोग आते हैं इसको चीज़ को, अब इसमें इसको किस चीज़ से पता लगाते हैं, इसके लिए एक टेस्ट होता है। वो टेस्ट कौन सा है, वो टेस्ट है एलिशा। एलिसा कह सकते हैं, एलाइसा कह सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे आप वो कहिए, ठीक है। एल, तो एलिसा मैं इसको कहता हूँ, ठीक है। वो एलेक्सा मत कहना, एलेक्सा नहीं है, एलेक्सा मत लगवाओ, एलिसा है, ठीक है। अपने गूगल का नाम नहीं सोचो वही रख दे रहे हैं, तो एलिसा है। एलिसा का फुल फॉर्म क्या होता है, enzyme linked immunosorbent assay, enzyme linked immunosorbent assay, ठीक है। उसके बाद इसके लिए जान रहे हैं आप, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन वर्क कर रही हैं, ठीक है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन इसके लिए वर्क कर रही है। देखिए जो एड्स है ना, वो सबसे ज़्यादा किसके क्यों फैलता है, मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर की वजह से फैलता है। जो लोग कई लोगों के साथ सेक्स करते हैं, कई लोगों के साथ जो है संबंध बनाते हैं, उन उनको एड्स होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, ठीक है। तो ये इन चीज़ों को अवॉइड करना, इन चीज़ों के प्रति अवेयर करना, उसके बाद प्रोटेक्शन वगैरह के लिए जो है हमको प्रेरित करने के लिए, जैसे कि कॉन्डोम्स वगैरह और भी सारी चीज़ें जो हैं उसके लिए हमें प्रेरित करने के लिए कुछ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो वर्क करती हैं। वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो इसके लिए वर्क करती हैं, आप देख सकते हैं कि कौन सी है, नाको, N A C O, नाको, नाको नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन। ये क्या करती हैं, ये हेल्प करती हैं, ये लोगों को जागरूक करने का काम करती हैं कि जिससे लोग सेक्स के प्रति अवेयर हों, सेक्सुअल अटैचमेंट के प्रति अवेयर हों, या फिर एड्स के प्रति आप कह सकते हैं अवेयर हों, जिससे वो प्रोटेक्शन वगैरह, जिसके लिए इन्होंने कई कदम भी उठाए। क्या कदम उठाए इन्होंने नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशंस ने, इन्होंने देखिए, इनने डब्ल्यू एच ओ ने, इन सब ने कॉन्डोम्स का फ्री डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट किया, ठीक है। हॉस्पिटल्स में और सभी जगहों पर इन्होंने कॉन्डोम्स का फ्री डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो स्टार्ट किया, ठीक है। तो फ्री डिस्ट्रीब्यूशन होने लगा, डिस्ट्रीब्यूशन होने लगा। तो इसके लिए कुछ एनजीओ भी वर्क करती हैं, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन उन्हें बोलते हैं। ये चारों फुल फॉर्म आपको याद होने चाहिए, एक ये पांचवा, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए बिल्कुल। ये क्योंकि देखिए इस टॉपिक से नीट में एक क्वेश्चन फिक्स है, और अगर आप उसमें पढ़ाई कर रहे हैं, मतलब ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड के हैं, तो उसमें भी ये क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो फिक्स ही है, ठीक है। तो आप इसको बिल्कुल, इस टॉपिक को बिल्कुल अवॉइड ना करें, जितना लिखा है इनमें से हो सकता है एक क्वेश्चन आ जाए, किताब की तो बात ही छोड़िए, क्योंकि जितना इंपॉर्टेंट डाटा है मैंने लिख दिया इस पर, बिल्कुल एकदम नोट है, ठीक है। क्योंकि ये फुल फॉर्म ही पूछ लेता है, एलिसा का फुल फॉर्म, नाको का फुल फॉर्म, एनजीओ का फुल फॉर्म, ठीक है, एड्स का, तो ये सारी चीज़ें पूछ सकता है। फर्स्ट दिसंबर मैंने आपको बताया, उन्नीस सौ इक्यासी क्या है, पहली बार रिपोर्ट किया गया, फर्स्ट रिपोर्टेड, ठीक है, यहाँ लिख दीजिए फर्स्ट, रिपोर्टेड, ठीक है। बहुत सारे लोगों की इससे जानें जा चुकी हैं। मैं आपको बता दूं, इससे जान नहीं जाती एड्स से, क्योंकि इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत सारे वायरस, फंजाई, ये सब जो है बैक्टीरिया सब अटैक करते हैं। आपने ट्यूबरकुलोसिस का नाम सुना होगा, जो कि इसमें सबसे ज़्यादा होती है ट्यूबरकुलोसिस। तो ट्यूबरकुलोसिस इसमें बहुत ज़्यादा होती है जब व्यक्ति का इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो। उसके बाद टोक्सोप्लाज्मा का नाम सुना होगा, वो जो है क्या होता है, मदर को होता है, मदर को बहुत सीरियस केसेस हैं उसमें, तो वो मदर को होता है। जब मदर को एड्स होता है तो उस केसेस में टोक्सोप्लाज्मा होता है, ठीक है। टोक्सोप्लाज्मा गोंडाई उसको शायद बोलते हैं, तो वही अटैक करता है, तो जिसकी वजह से बहुत भयंकर भयंकर बीमारियां हो सकती हैं, ठीक है। तो मैंने आपको ये सब चीज़ें बता दी। अब मैं सोचता हूँ कि इसको पढ़ लिया जाए, इस टॉपिक को हम लोग ख़त्म करें। आपको मैंने बताया कि आप sexual attachment, sexual, sexual partner के प्रति जो है अवेयर हों, और जो है कॉन्डोम्स का जो है प्रयोग करना चाहिए ऐसे लोगों को, और जो है मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स जिनके होते हैं उनको चांसेस बढ़ जाते हैं ऐसी परेशानियां होने में, ठीक है। तो ऐसे, और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस व्यक्ति को हो उसे छिपाना नहीं चाहिए, क्योंकि इससे और भी जाने जा सकती हैं। देखिए, इस पहली बात तो ये है कि एड्स होने का मतलब आपकी मृत्यु तय है, या जिसको है उसकी मृत्यु तय है, उसे कतई बदला नहीं जा सकता। इसका बहुत मतलब इतना का किया जा सकता है कि जहां वो एक साल में मरने वाला है उसकी उम्र बढ़ा के दो साल कर दिया गया, दो साल बाद मरेगा, लेकिन मरना तो बिल्कुल एकदम निश्चित है। वो भी ऐसा नहीं है कि आपको दो साल जीना है तो आप उसको बीस साल बदल दें, हाँ दो साल की बजाय पाँच साल, बस, इससे ज़्यादा नहीं, मृत्यु तय है, क्योंकि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं। पिछली वाली जो हमने डिस्कस की थी कुछ चीज़ें, वो तो मान लीजिए कि कंट्रोल में आ भी जाती हैं, लेकिन ये तो बिल्कुल एकदम कंट्रोल के बाहर वाली बात है, ठीक है। तो इसलिए अब हम लोग आते हैं, इन चीज़ों को पढ़ लेते हैं। और मैंने आपको बताया कि मृत्यु तय है, अपरिहार्य है, इसमें एक शब्द भी लिखा गया है उसके लिए, इनवाइटेबल, ठीक, उसका मतलब है अपरिहार्य या अनिवार्य एनसीईआरटी में, ठीक। तो आइए अब हम लोग पढ़ते हैं इसको। The word AIDS stand for acquired immunodeficiency syndrome. This means deficiency of immune system acquired during the lifetime of an individual, indicating that it is not a congenital disease. Syndrome means a group of symptom. मैंने आपको बताया AIDS was reported first reported in 1981 and in the last 25 years or so has spread all over the world, killing more than 25 million person. 25 million person से ज़्यादा लोग मर चुके हैं। AIDS is caused by human immunodeficiency virus, hiv virus की वजह से होता है। A member of group of viruses called retrovirus which have an envelope enclosing the RNA gene. Envelope मैंने बताया था, इन्वेलप वही प्रोटीन, प्रोटीन वाला ना, तो वही चीज़, तो प्रोटीन बाहर छूट जाता है, वायरस ही अंदर जाता है सेल के अंदर। किसके सेल के अंदर? माइक्रोफेजेज और लिम्फोसाइट। ऐसा नहीं सबसे आप सोच लें, तो माइक्रोफेजेज और लिम्फोसाइट उन्हीं को खत्म करेगा तभी इम्यूनिटी खत्म हो जाती है, ठीक है। Transmission of HIV infection generally occurs by sexual contact with infected person, ठीक है, इसमें दिया गया है sexual contact with infected person, ठीक है। 154 पेज है, तो हाँ, sexual contact with infected person by transfusion of contaminated blood and blood products, मतलब जो व्यक्ति कंटामिनेटेड मतलब दूषित, तो जो इसको है उससे आप ब्लड ले रहे हैं तब इसके लिए, इसीलिए जान रहे हैं आप, इसीलिए जो नाको है, डब्ल्यू एच ओ है, इन सभी ने वर्क ये किया कि आप ब्लड बैंक से ब्लड लें। ब्लड बैंक से लेंगे तो कोई खतरा नहीं, क्योंकि वहाँ पर टेस्ट कर लिया गया होता है ये एच आई वी है कि नहीं है। लेकिन जब डायरेक्ट ब्लड ले रहे हैं प्रॉब्लम तब है, डायरेक्ट ब्लड लेने में प्रॉब्लम है, ब्लड बैंक से लेने में प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि वहाँ पर चेक कर लिया जाता है। इसीलिए ब्लड बैंक की स्थापना की गई कि पहले ब्लड बैंक में ब्लड जाए उसके बाद आप उसको लें, ठीक है। By sharing infected needles as in case of intravenous drug and farm from infected mother to her child through placenta, मतलब बच्चे में हो सकता है किसके थ्रू, प्लेसेंटा के थ्रू, ठीक है। So people who are at high risk of getting this infection includes individual who have multiple sex, मैंने आपको बताया मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर जिनके हो हाई रिस्क पर होते हैं, जो कई लोगों के साथ सेक्स करते हैं, ठीक है। Drugs addicts who take drug intravenously, जो ड्रग लेते हैं इंट्रावेनसली मतलब नसों में जो लगाते हैं ड्रग, ठीक है। Individual who requires repeated blood transfusion and children born to have an HIV infected mother. Do you know when do people needs repeated blood transfusion? Find out and make a list. देखिए जो फिगर दिया गया उसको मैं डिस्कस करूंगा, जो पूरा फिगर दिया गया है 155 पेज पर एनसीईआरटी में ट्वेल्थ बायोलॉजी में, उसको मैं डिस्कस कर रहा हूँ तुरंत, बस इसको पहले पढ़ लिया जाए तब। List of such condition. It is important to note that HIV AIDS not spread by mere touch और फिजिकल कॉन्टेक्ट, मतलब मेयर टच मतलब टच की वजह से या फिजिकल कॉन्टेक्ट की वजह से इस तरीके से नहीं फैलता वो, ठीक है। It spread only through body fluid, ये केवल किसके थ्रू फैलता है, बॉडी फ्लूइड के थ्रू फैलता है, ठीक है। It is hence imperative for the physical and psychological wellbeing that the HIV या AIDS infected person are not isolated from family and society. मतलब इन्हें ज़रूरी नहीं आप ऐसे सोसाइटी और फैमिलीज बाहर फेंक दें, ये बहुत गलत चीज़ है। मैंने देखा भी ऐसी एक दो केसेस हमारे सामने हुई हैं, एक केस हुई है ठीक ठाक, तो उनको मैंने सुना भी है, मेरे यहाँ तो नहीं हुई थी, एक मित्र हैं उनके यहाँ हुई थी, तो उन्होंने ऐसी चीज़ें मुझे बताई एक बार, तो मुझे सुनकर काफ़ी हैरानी भी हुई। लेकिन ये है कि जब तक आपको जानकारी ना हो तब तक आप जो आपको बोलेगा भाई उस चीज़ को मानना भी पड़ता है, तो उन्होंने भी माना था, लेकिन हमारे मित्र थे उन्होंने हमें बताया, तो हमें ये चीज़ें सुनकर काफ़ी दुख भी हुआ उस व्यक्ति के लिए, क्योंकि देखिए आप जब किसी को बिल्कुल त्याग देते हैं तो उसकी जो है सहन करने की क्षमता रोग के प्रति वो बहुत बिल्कुल ख़त्म हो जाती, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि एच आई वी बिल्कुल कोरोना है, तो ये बिल्कुल नहीं है कि आप उसको बाहर फेंक दें, आम के पेड़ के नीचे पड़ा है, नली किनारे पड़ा है, खेत में पड़ा है, ऐसे थोड़ी होता है यार। तो हर चीज़ का एक तरीका है कि वो नहीं फैलेगा, खाने पीने छूने जागने यहाँ तक कि किस करने से तक नहीं फैल रहा है, तो आप जान ही सकते हैं कि ऐसे नहीं फैलेगा, ठीक है। तो जान लिया आपने। It is important know that HIV is not spread mere touch or physical contact, it spread only through body fluids. It is hence imperative for the physical and psychological wellbeing. ठीक है, तो फिजिकली और साइकोलॉजिकल वेलबींग से आप उसको सपोर्ट करें, ठीक है, मेंटली उसको सपोर्ट करें। That the H I V infected person are not isolated from family and society, मतलब आप उस एच आई वी इन्फेक्टेड पर्सन को फैमिली और सोसाइटी से आइसोलेट करें, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। There is always time lag between the infection and and appearance of AIDS symptom, मतलब जो है इन्फेक्शन में और अपीयरेंस ऑफ सिम्टम्स में काफ़ी समय लगता है, ठीक है। The period में फ्रॉम may vary from a few month to many years, ठीक है, few months to many year, bracket में दिया गया five year to ten year है दिया गया है ना, तो दिया गया यूजुअली। तो after getting the body of the person the virus enters into macrophages where RNA genome of the virus replicates to form viral DNA. ठीक है, मैं आपको बताया कि वायरस में इसमें जेनेटिक मटेरियल आरएनए है, तो ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम के से क्या होगा, कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, डीएनए में। कौन से डीएनए में, सी डीएनए में पहले होता है, जिसको कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए कहते हैं। फिर कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए से ये डीएनए में जाएगा, डबल स्टैंडर्ड डीएनए में, वहीं साला पूरा खेल कर देता है, बहुत बदतमीज आदमी है, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो after getting into the body of the person the virus enters into macrophages where RNA genome of virus replicates to form an viral, viral DNA with the help of the enzyme reverse transcriptase. The viral DNA gets incorporated into host cells DNA and direct the infects, infected cell to produce virus particle. भाई जब उसमें देखिए, जब फिर उसके बाद माइक्रोफेजेस क्या हो जाती हैं, पूरा फैक्ट्री हो जाती है, किसकी, वायरस की फैक्ट्री हो गई। अब भाई हमारे डीएनए में आके लग गया, हमारा समझ नहीं पा रहा है, तो सोच हमारा शरीर सोचता हमारा डीएनए है, और रिप्लिकेट पे रिप्लिकेट, एक सेल से दो सेल, दो सेल से चार सेल, वायरस पूरा एकदम फैल रहा है पूरी तरीके से, ठीक है, तो हर जगह पहुंच जाता है पूरे बॉडी सेल में। इस तरीके से वायरस अपने घर धोखा देता है, हमारी सेल्स को धोखा देता है, और हमारी सेल्स सोचती हैं कि ये सब अपने हैं और अपना सोचकर उनके, उनको आगे बढ़ाती हैं, लेकिन बाद में क्या होता है कि वो पराये निकल जाते हैं, जैसा कि आप समाज में भी देखते हैं। The, this viral DNA gets incar-, incorporated into host cell DNA, direct the infected cell to produce virus particle. The macrophages continue to produce virus and in this way act like HIV factory. मैं बताया HIV factory की तरह वर्क करने लगती है मैक्रोफेज, क्योंकि उनके डीएनए में धोखा दे के घुस गया, वो बेचारी डीएनए अपना रिप्लिकेट कर रही है, ये वायरस अपना मजे से पूरा रिप्लिकेट हो रहा है, एक से दो, दो से चार ऐसे हो रहा है। साइमल्टेनियसली मतलब साथ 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 क्या होता है, H I V enters into helper T lymphocytes, मतलब हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स में क्या होता है, इंटर्स करता है, replicates and produce progeny viruses, ठीक है। और द प्रोजनी वायरस, प्रोजनी मतलब आप समझ रहे होंगे ना, संतान जो जिसको कहते हैं। The progeny viruses released in the blood attack other T lymphocytes. This is repeated, leading to a progressive decrease in number of helper T cells, T lymphocytes in the body, ठीक है। इससे क्या होता है, डिक्रीज होने लगता है नंबर किसका, टी लिम्फोसाइट्स का, ठीक है। तो उससे क्या होगा, body of the infected during this period the person suffers from bouts of fever, ठीक है, फीवर होगा, डायरिया होगी, वेट लॉस होगा, ठीक। Due to in decrease in number of helper T lymphocyte the person starts from the infectious that could have been otherwise overcome such that such as those due to bacteria, especially mycobacterium. Myco, especially mycobacterium दिया गया ना इसमें। माइकोबैक्टीरियम का क्या मतलब है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, इसी में मैंने बताया था ट्यूबरकुलोसिस, मैंने सिर्फ बोला था, इसका पूरा नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, इसे टीबी कहते हैं आप, ठीक है। वो घर में देखने वाली टीबी नहीं, ये दूसरी टीबी है, टीबी है, ठीक है। वो क्या है, वो टीबी है। तो यही चीज़ है। Mycobacterium, viruses, fungi and even parasites like toxoplasma, the patients become so immunodeficient that he या she is unable to protect himself or herself against these infections. A widely used diagnostic test, इसके लिए क्या होता है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, इधर लिखा गया, इधर इधर इधर, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, ठीक है। इसके लिए जो टेस्ट होता है इसको डायग्नोस करने के लिए। तो उसके बाद क्या, treatment of AIDS with anti retroviral drug होती हैं, ठीक है। एंटी रेट्रोवायरल बहुत सारी ड्रग आती हैं, तो वो सारी चीज़ें हैं। इसमें क्या होती है, उसका उपयोग किया, ओनली पार्शियली इफेक्टिव, मतलब पार्शियली इफेक्टिव होती है। पार्शियली इफेक्टिव होने का क्या मतलब है, जो यही आरएनए से डीएनए बन रहा था, मैंने आपको बताया था रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के थ्रू बन रहा है ना, इसी को रोक देती है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज जो है वो बनता ही नहीं है, एंजाइम को कम, एंजाइम की जो मात्रा है उसको बिल्कुल एकदम ख़त्म करती है, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आरएनए डीएनए नहीं बदल पाता, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत जीने की जो जीने का जो समय पीरियड है एक साल से दो साल हो, हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से पार्शियल इफेक्टिव होता है। They can only prolong the life of the patient but can not prevent that, मतलब केवल लाइफ को प्रोलॉन्ग कर सकते हैं लेकिन डेथ को प्रिवेंट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। Which is inevitable, जो अनिवार्य है, अपरिहार्य है, हिंदी में इसको बोलते हैं इनवाइटेबल, ठीक है, होना ही होना है। और prevention of death AIDS, sorry prevention of AIDS, तो आइए प्रिवेंशन ऑफ एड्स देखते हैं, पढ़ लेते हैं हम लोग। देखिए जो पॉइंट मैं पढ़ रहा हूँ इसलिए एनसीईआरटी में पढ़ देता हूँ, हो सकता है किसी पॉइंट में आपको प्रॉब्लम हो तो आप उसको बाद में सोचें कि ये ऐसा नहीं हो, हो पाया हमसे। As AIDS has no cure, prevention is the best option, ठीक है, कोई क्योर नहीं है, प्रिवेंशन बेस्ट ऑप्शन है। Moreover H I V infection, H I V infection more often spread due to conscious behaviour patterns and it is not something that happens in inadvertently like pneumonia और टाइफाइड। इसमें टाइफाइड, निमोनिया ये सब पहले हो की तरह नहीं है कि ये मतलब ऐसे फैल जाएगी, एक दूसरे के थ्रू ऐसे फैल रही, ठीक है, या आपके कंट्रोल के बाहर है, ये आपके कंट्रोल में है। मतलब ये ऐसी डिजीज है, ये ऐसा सिंड्रोम है जिसको आप कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद क्या, of course infection in blood transfusion patient newborns from mother may takes place due to poor monitoring. The only excuse may be ignorance and it has been rightly said don't die of ignorance. In our country National AIDS Control Organisation नाको, जिसको मैंने आपको बताया इधर दिया गया है, and other non governmental organisation N G O are doing lot to educate peoples, ठीक है, about AIDS. W H O has started number of program to prevent the spreading of H I V infection, making blood from blood bank. मैंने आपको बताया यही सेफ है, ब्लड बैंक से ब्लड लें, ठीक है। आया वैसे भी ले रहे हैं तो ब्लड बैंक में जब चेक हो जाता है आप उसके बाद एच आई वी चेक कराने के बाद ले लें। तो safe from H I V, ensuring the use of only disposal needle, ठीक है, डिस्पोजल नीडल और सिरिंज का उपयोग करें जिससे उसे आपको फेंक सकें, चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल हो या गवर्नमेंट हो या कोई क्लिनिक हो। Free distribution of condom, controlling drug abuse, ठीक है, फ्री डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है कंडोम्स का, आप जानते हो एक रुपये एक पर्ची कटाइए सिटी हॉस्पिटल में या ब्लॉक में अपने जहाँ पर आप हों वहाँ पे आप कटाइए और जो है आप फ्री कंडोम लीजिए, आप उसका उपयोग करिए और जो है इस बीमारी से आप लड़ने में मदद करिए, ठीक है, इस सिंड्रोम से। उसके बाद controlling drug abuse, advocating safe sex and promoting regular checkups for H I V in susceptible population are some such step taken. जैसे ऐसा लेना चाहिए स्टेप। और भी जैसे कुछ लोग हैं, जैसे मतलब देखिए इन चीज़ों का थोड़ा सा और कदम बढ़ चढ़ कर उठाना चाहिए। जैसे जो हमारे यहाँ आप सुने होंगे कि ऐसी जगहें हैं जहाँ पर इन चीज़ों का व्यापार होता है, देह व्यापार हो रहा है जहाँ पर, तो इन चीज़ों का मैं ऐसे नहीं कहूँगा क्योंकि देखिए ऐसे सोशली कहना ठीक नहीं है, लेकिन उन लोगों का चेकअप बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो उन लोगों का चेकअप जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो उन ले-, उन लोगों का चेकअप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए वहाँ पर चेकअप्स, रेगुलर चेकअप्स होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि उधर से ही कुछ ज़्यादा फैलती हैं, ठीक है, जो रेड लाइट एरिया वगैरह होती हैं यहाँ सबसे बहुत ज़्यादा फैलता है एड्स वेड्स, ठीक है। तो वहाँ पर रेगुलर चेकअप्स करवाना चाहिए गवर्नमेंट्स को भी, और वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं, जो लोग उनको संभालते हैं, हो सकता है वो लोग ना शिक्षित हों, तो उनको संभाल कर आप उनकी देखभाल करवा सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल होना चाहिए और इस तरीके की जागरूकता हमारे समाज में होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, infection with H I V or having AIDS is something that should not be hidden, ठीक है, ये इसको छिपाना तो बिल्कुल नहीं चाहिए, ठीक है। और since then the infection may spread to many people, अगर आप ऐसे छिपा रहे हैं तो ये बहुत सारे लोगों को हो जाएगा, ठीक है। और एच आई वी या AIDS infected people need help, उन्हें मदद की ज़रूरत होती है, सिंपैथी और सहानुभूति की ज़रूरत होती है, सिंपैथी मतलब सहानुभूति, ठीक है। Instead of being shunned by society, मतलब उन्हें आप सोसाइटी से बाहर फेंक रहे हैं ये ज़रूरी नहीं है, आप उनको निष्कासित कर रहे हैं सोसाइटी से ये ज़रूरी नहीं है, आप उनके प्रति थोड़ा अच्छे से भावना रखिए कि जिससे वो अपना जीवन थोड़ा अच्छे से काट सके। बाकी यार देखो उनके साथ जो होना था वो तो हो गया, ठीक, अब उसको कहने से कोई मतलब नहीं है, उनको सोसाइटी से बाहर करने का कोई मतलब नहीं। आप लोग पढ़े लिखे हैं, आप लोग शिक्षित हैं, तो उम्मीद है, ऐसी उम्मीद रहेगी कि आप लोग इसे सब चीज़ समझें, ठीक है।
Unless society recognizes it has a it as a problem to be dealt with in a collective manner, the chances of wider spread of the disease increase manifold. जिसकी वजह से क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है फैलने के चांसेस। जब आप ऐसे करते हैं, उसको आप बाहर फेंक रहे हैं, उसको आप बाहर कर दे रहे हैं घर और से, आप उससे मिल नहीं रहे हैं, आप उसको टॉर्चर कर रहे हैं मतलब मेंटली इस तरीके से कि तुम तुम्हें कैसे हो गया, ये सब चीज़ें कहने का, तो ये सब चीज़ें कहने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो आप उसको समझिए जिसकी वजह से थोड़ा बहुत कंट्रोल हो सके। और वो और भी जगहों पर देखिए, अगर आप ऐसे जो चार लोगों को कह रहे हैं, दो दो चार लोग हो सकता है और हों, उनको हो सही में, वो छिपाने लगेंगे, और छिपाने के चक्कर में क्या होगा, छिपाने के चक्कर में और लोगों को फैल सकता है, ठीक है। इसलिए छिपाना नहीं चाहिए। छिपाने के चक्कर में वो मान लीजिए किसी से सेक्सुअल अटैचमेंट है, किसी से रख रहे हैं, तो इस तरीके से गड़बड़ हो जाएगा सिस्टम। बल्कि आप सहानुभूति रखेंगे तो इंसान खुद ही बता देगा भैया हमें ये प्रॉब्लम हो गई है। तो ठीक, तो ये सब चीज़ें आप समझिए और बाकी हंसते मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। It is a malady that can only be tackled, ठीक है, यह एक रोग है जो कि टैकल किया जा सकता है by the society and medical हाँ फ्रेटर्निटी एक्टिंग टुगेदर। मतलब इसमें सोसाइटी को और मेडिकल दोनों को साथ में वर्क करने की ज़रूरत होती है, यहाँ पर साथ साथ वर्क करें तब इसका कुछ अच्छे से निवारण के, to prevent the spread of the disease, दोनों को मिलकर कार्य करना चाहिए। भाई देखिए, आम जन भी जब जागरूक होंगे तभी हॉस्पिटल्स भी हमारी मदद कर पाएंगे, वरना क्या कर सकते हैं वो, ठीक। तो ये सारी चीज़ें आपकी हो गई। एंजाइम कौन सा था? एंजाइम रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज था, जिसकी वजह से सबसे बड़ा दुखदाई एंजाइम है जिसकी वजह से एड्स हो रहा है। उसके बाद सी डी फोर रिसेप्टर, जो कि आपके एन सी ई आर टी में नहीं दिया गया, लेकिन जानते रहिए सी डी फोर रिसेप्टर होता है, जिसकी वजह से ये आपके माइक्रोफे मैक्रोफेजेज और लिम्फोसाइट सेल में क्या करते हैं, घुस पाते हैं, ठीक। यहाँ देखिए एक फिगर दिया गया, मैंने आपको बताया 155 पर देख रहे हैं आप, रेट्रोवायरस है, इसमें प्रोटीन कोट भी है, इसमें मैंने आपको बताया प्रोटीन कोट हट जाता है, किसके थ्रू हट जाता है, प्रोटीएजेज एंजाइम होते हैं उसके थ्रू ये हट जाता है, ठीक। तो ये वायरस इन्फेक्ट करते हैं नॉर्मल सेल को, कौन सी सेल को, मैक्रोफेजेस सेल को या फिर लिम्फोसाइट सेल को। ये मैक्रोफेजेस सेल आपको बनाई गई है शायद, ठीक है। तो इस तरीके से देख रहे हैं कैसे घुस रहा है एनिमल सेल में, एनिमल सेल में घुसा, उसके बाद वायरल डीएनए प्रोड्यूस हो गया, किसके द्वारा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की हेल्प से। ये पहले तो वायरस था लेकिन फिर डीएनए में बदल जाता है उसी रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम के थ्रू। उसके बाद क्या कर रहा है, देखिए हमारे सेल के न्यूक्लियस में जा रहा है, viral DNA incorporates into host genome, host genome में गया और वहाँ डीएनए से जुड़ जाएगा किसी खंड से, ठीक। जुड़ने के बाद बस वहीं से new new viral RNA is produced by the infected cell. तो न्यू are viral RNA अब क्या हो रहा है, हमारे सेल से प्रोड्यूस हो रहा है, क्योंकि डीएनए से आरएनए बनता रहता है ना हमारे शरीर में, आरएनए से प्रोटीन बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनने को ट्रांसलेशन कहते हैं, और डीएनए से आरएनए बन, डीएनए से आरएनए ट्रांसक्रिप्शन, और आरएनए से फिर प्रोटीन ट्रांसलेशन। तो हमेशा बनता रहता है डीएनए से आरएनए। तो वही डीएनए से जब आरएनए बनेगा, उसमें हमारी सेल सोच रही है हम डीएनए से आरएनए अपने सेल का बना रहे हैं यहाँ, लेकिन वायरस वाला काम हो रहा है।
तो न्यू वायरसेस प्रोड्यूस हो रहे हैं, देखिए कई सारे वायरस हो गए। अब ये जो कई सारे वायरस हो गए, ये फिर तो किसी और सेल पे जाके जुड़ेंगे, किसी और सेल पे जुड़ेंगे, तो इसी तरीके से पूरा न्यूमरस, पूरा एकदम बृहद आकार में बहुत सारे वायरस हो जाएंगे। ये जो देख रहे हैं आप, ये जो आप देख रहे हैं इसमें, इसमें आप देख रहे होंगे ये जो बना हुआ है ना, ये, ये वाला फिगर, ये वाला फिगर जो बना गया, बनाया गया है इसमें अपोजिट में 155 पर, तो ये जो सेल दी गई है एनिमल सेल है, इसको और कुछ मत समझिए, एनिमल सेल है, मैक्रोफेजेस सेल, ठीक है। तो आज हम लोग एड्स को ख़त्म कर चुके हैं, तो अब सब कुछ आप जान चुके हैं। एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम है, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस से हो रहा है, सब कुछ आप जान चुके हैं। 1981 में सबसे पहले रिपोर्टेड हुआ, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें जो थी कि आपको मैंने बताया फिजिकल कॉन्टैक्ट या उस तरीके से किस वगैरह करने से नहीं फैलता है ये डिजीज़, ठीक है। और प्रिवेंशन के लिए जो नाको वगैरह हैं आप उनको देख लीजिए, उनके आप फुल फॉर्म याद कर लीजिए, हेडिंग को आप पढ़ लीजिए। कोई और क्वेश्चन हो आप टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं या हमारे कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक। तो धन्यवाद, आज के लिए इतना रखते हैं। अगले लेक्चर पर हम लोग आंसर को कवर करेंगे, ठीक, और उसमें बिल्कुल आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आइए अब इस चैप्टर को हम लोग ख़त्म करते हैं, और आप लोग इसका स्क्रीनशॉट मार लीजिए या आप कह सकते हैं आप नोट कर सकते हैं इसको, तो आप नोट कर लीजिए, ठीक, नोट कर लीजिए। मैं 2 सेकंड बाद वीडियो कट करूँगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, ठीक है। फिर आज इतना ही रखते हैं, देखते रहिए आप लोग हमारा चैनल, और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।